नमस्कार दोस्तों, electric vehicles के हिंदी चैनल पर आपका स्वागत है। लगता है 2020 इंडिया में electric bikes के लिए लॉन्च पैड बन रहा है, क्योंकि 2020 में ही चार electric bikes तैयार है लॉन्च के लिए। हमारे लिस्ट में नंबर चार पर है एटम 1.0। हैदराबाद स्थित ऑटोमोबाइल तैयार है अपनी पहली इलेक्ट्रिक बाइक एटम 1.0 को अक्टूबर में लॉन्च करने के लिए। इसके प्री बुकिंग्स भी अक्टूबर में ही शुरू होंगे फिफ्थ अक्टूबर से। डिस्क्रिप्शन में दिए गए वेबसाइट लिंक पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। और इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में देखें तो एटम 1.0 एक लो स्पीड इलेक्ट्रिक बाइक है, जिसे लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन की भी ज़रूरत नहीं है। इसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर पर आवर है और ये 250 वाट मोटर से संचालित है। इसमें एक 1 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी लगी है, जो 100 किलोमीटर का रेंज देती है। इसकी एक्स शोरूम की कीमत पचास हज़ार रुपये है और ये बाइक इंडिया के सभी स्टेट्स में उपलब्ध है। नंबर तीन पर है ओकी हंड्रेड। ओकिनावा भी अपनी पहली इलेक्ट्रिक बाइक ओकी हंड्रेड को इस त्योहार के समय में लॉन्च करने के लिए तैयार है। ये बाइक 2020 के अक्टूबर या नवंबर में लॉन्च हो सकती है। ये ओकिनावा की तरफ से हाई स्पीड इलेक्ट्रिक बाइक है। इसकी टॉप स्पीड 100 किलोमीटर पर आवर है और ये एक 2.5 किलोवाट मोटर से संचालित है। इसमें लिथियम आयन बैटरी लगी है जो 100 किलोमीटर का रेंज देती है। ये बाइक बैटरी स्वैपिंग ऑप्शन के साथ आती है। इसमें ड्यूल डिस्क ब्रेक्स सीबीएस के साथ आता है, जिसे कि ये सुरक्षित रहती है। ओकिनावा दावा करता है कि ये इलेक्ट्रिक बाइक 100% लोकलाइज्ड है। इसकी एक्स शोरूम की कीमत करीबन एक लाख रुपए है। नंबर दो पर है प्रणा। श्रीवारू मोटर्स के द्वारा बनाई गई प्रणा इलेक्ट्रिक बाइक कस्टमर्स के हाथ में पहुंचने के लिए तैयार है इस दिवाली के त्योहार में। इसकी टॉप स्पीड 123 किलोमीटर पर आवर है। इसमें एक 4.2 किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी लगा है, जो 126 किलोमीटर का रेंज देता है इको मोड में। इसमें सामने की ओर ड्यूअल डिस्क ब्रेक्स और रेयर में सिंगल डिस्क ब्रेक है। इसकी एक्स शोरूम की कीमत दो लाख रुपए है। नंबर एक पर है क्रीडन आर. क्रीडन आर इंडिया की फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक बाइक है, जो वन इलेक्ट्रिक द्वारा बनाई गई है और ये भी अक्टूबर में ग्रैंड लॉन्च के लिए तैयार है। क्रीडन आर की टॉप स्पीड 95 किलोमीटर पर आवर है और ये एक 5.5 किलोवाट पीक पावर मोटर से संचालित है। इसमें एक 3 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी लगी है और ये 120 किलोमीटर का रेंज देती है इसके इको मोड में। बाइक लवर्स को इसका रेट्रो लुक पहले ही पसंद आ चुका है। ये dual disc brake CBS safety के साथ आता है।
इसकी एक्स शोरूम की कीमत 1.29 लाख रुपीस है। इन बाइक्स के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक्स को चेक कीजिए और आपकी पसंदीदा बाइक कौन सी है, हमें कमेंट करके बताइए। Go green, go electric.